अमेरिका दौरे पर गए राहुल गांधी के बयानों से देश के अंदर घमासान मचा हुआ है। इसी बीच राहुल गांधी के मुस्लिम लीग को लेकर दिए गए बयान से देश के अंदर राजनीतिक सरगर्मियां उफान पर पहुंच गई हैं। मुस्लिम लीग को लेकर राहुल ने क्या कुछ कहा, पहले आप इसे सुन लीजिए।
Everybody in India um, has a democratic right. Every single person in India should be uh, allowed to be part of the conversation. I think there are things that can be improved in Jammu and Kashmir with regards to that conversation, and we are committed to improving the conversation, uh, the democratic conversation in Jammu and Kashmir. The Muslim League is a completely secular party.
Right, right.
There's nothing, um, there's nothing non-secular about the Muslim League.
Okay. Questions are a little disjointed. Sorry about that. So.
Yeah, I think, I think the person doesn't, hasn't studied the Muslim League.
वहीं राहुल के इस बयान के बाद सत्तारूढ़ पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने राहुल गांधी और CONGRESS पार्टी पर जमकर हमला बोला है। भाजपा के नेताओं ने राहुल गांधी के बयान पर क्या कुछ कहा, सुनिए।
विदेशी धरती पर जाकर इस प्रकार की बयानबाजी को कभी देश के लोग स्वीकार नहीं करेंगे। भारत के खिलाफ भारत के खिलाफ बयानबाजी कोई स्वीकार नहीं करेगा।
Rahul Gandhi जी का लगता है मानसिक संतुलन गड़बड़ा गया है। वह ऐसा बयान लगातार देने का काम कर रहे हैं अमेरिका में रह करके कि जैसे वो अमेरिका से चुनाव लड़ने वाले हैं। यह लोकतंत्र है या परिवार तंत्र नहीं है।
उनकी विकृत सेकुलरिज्म की परिभाषा में देश के और समाज के विभाजन के लिए जिम्मेदार दल भी सेकुलर बन सकते हैं। कल तो वो आईसिस को भी सेकुलर कह सकते हैं। ये वही लोग हैं जो अफजल गुरु और याकूब मेमन को हालात का मारा और न्याय प्रणाली से प्रताड़ित भी बताते हैं। भारतीय जनता पार्टी जिसको करोड़ों लोगों ने देश में एक नहीं दो बार चुनकर लाने का काम किया है, उसको वो नफरती बुलाते हैं और मुस्लिम लीग को सेकुलर कहते हैं।
Rahul Gandhi जी ये साबित कर रहे हैं कि वो कुछ भी कह सकते हैं जब विदेश जाते हैं और ना तो उसका सत्य ना तथ्य से कोई लेना देना। भारत के प्रधानमंत्री के सबको वो बुरा कहेंगे, सिर्फ अपने आप को अच्छा पाते हैं। अब उन्होंने कह दिया कि मुस्लिम लीग जो है सेक्युलर पार्टी है, उससे ज़्यादा कोई सेक्युलर पार्टी ही नहीं है। दुनिया जानती है कि मुस्लिम लीग क्या है, कैसे वो धर्मनिरपेक्ष हो गया। और राहुल गांधी जी बिल्कुल जो सबकी जानकारी है उसके विपरीत बोलते हैं, लेकिन CONGRESS पार्टी भी अच्छी फंसी हुई है क्योंकि वो उनके वरिष्ठ नेता है तो वाहवाही तो करनी पड़ेगी उनको। बाकी दुनिया हंस सक, हंसे उन पर, दुनिया उनके शब्दों को नकार दे, दुनिया उनसे बिल्कुल अलग माने कि इनकी सोच बिल्कुल गलत है, लेकिन राहुल गांधी जी को फर्क नहीं पड़ता और CONGRESS के पार्टी के पास कोई चारा नहीं है, वो उनको वाहवाही तो करनी पड़ेगी, उनके वो वरिष्ठ नेता हैं, नेहरू गांधी परिवार से हैं।
तो राहुल गांधी जी को सत्ता हासिल करने के लिए वो इतने फ्रस्ट्रेटेड हो चुके हैं उनको Indian Union Muslim League secular दिखती है, कोई बड़ी बात नहीं। वो ये भी कहें कि मैं अपनी CONGRESS का नाम भी अब इंडियन यूनियन Muslim League रखना चाहता हूं, क्योंकि उनके मन में एक ही ख्वाहिश है कि मैं किसी तरीके सत्ता हासिल करूं, और उस सत्ता हासिल करने के लिए वो कोर्टों को बुरा बोल रहे हैं, वो देश के संविधान को बुरा बोल रहे हैं, और अच्छा किनको बोल रहे हैं आजकल? जिन्ना को अच्छा बोल रहे हैं, पाकिस्तान को अच्छा बोल रहे हैं, इंडियन यूनियन Muslim League को अच्छा बोल रहे हैं। तो इसलिए उनका पर्पस एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की, एक पर्टिकुलर लोगों के सेट ऑफ पीपल्स की वोट लेना उनका पर्पस रहेगा। तुष्टिकरण की राजनीति पर उतर आए हैं वो राजनीति करते करते।
जहां भाजपा नेता राहुल गांधी के इस बयान को देशद्रोह बता रहे हैं, तो वहीं CONGRESS नेता Pawan Kheda ने भाजपा से अपने इतिहास को जानने की बात कही है। क्या कुछ कहा Pawan Kheda ने, सुनिए।
Indian Union of Muslim League के फाउंडर इस्माइल ने बासठ के जंग में अपने बेटे मियां खान को चीन से लड़ने के लिए हिंदुस्तान की आर्मी को सुपुर्द करने की पेशकश की थी। ये वो Muslim League है जिसके ई अहमद को अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जिनीवा भेजा था उन्नीस सौ तिरानवे में। ये वो Muslim League है जिससे भारतीय जनता पार्टी ने स्वयं नागपुर म्युनिसिपैलिटी में अलायंस किया, गठबंधन किया म्युनिसिपैलिटी पे कब्जा करने के लिए। आज क्योंकि Rahul Gandhi ने बोल दिया, या फिर क्योंकि कोई वो अमित मालवीय नाम का एक प्राणी है, क्योंकि शायद उसको ज्ञान नहीं है, तो अब वो तय करेगा कि साहब Muslim League कौन सी Muslim League है ये। जिन्ना की Muslim League वो थी जिससे श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने गठबंधन किया था। ये वो Muslim League नहीं है, ये वो Muslim League है जिससे भारतीय जनता पार्टी ने नागपुर में गठबंधन किया था। ये वो Muslim League है जिसको अटल जी पसंद करते थे, जिसके मैंने आपको जैसे उदाहरण दिया, जो उन्नीस सौ तिरानवे में संस्कृत की यूनिवर्सिटी केरला में बनी, वो इसी Muslim League ने स्थापित की थी। एजुकेशन मिनिस्टर इसी Muslim League का था। इनको ज्ञान नहीं है, ये व्हाट्सएपिया लोग हैं।
बहरहाल अमेरिका में राहुल के द्वारा दिया जा रहा हर एक बयान देश के अंदर घमासान मचा रहा है। राहुल के बयानों से देश के अंदर राजनीतिक माहौल काफी गर्म है। बहरहाल राहुल के इस बयान पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही देश दुनिया की तमाम खबरों को पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल India Public Khabar और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।